कोलकाता की डॉक्टर बेटी के मामले में जो खुलासे हो रहे हैं, उन्होंने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया है। इस मामले में सीबीआई ने अपने हाथों में कुछ ऐसे अहम सुराग लगाए हैं, जो इस केस को एक निर्णायक मोड़ पर ले जाने की तैयारी में हैं। सेमिनार हॉल के पास बने बाथरूम से मिले वीडियो सबूतों ने पूरे मामले की सच्चाई उजागर कर दी है। इस खुलासे से यह साफ हो गया है कि आरोपी संदीप घोष के इशारे पर न सिर्फ साजिश रची गई, बल्कि सबूतों को मिटाने के प्रयास भी किए गए। यह घटना 8 और 9 अगस्त की रात की है, जब कोलकाता के एक प्रतिष्ठित मेडिकल कॉलेज के सेमिनार हॉल में डॉक्टर बेटी अपनी कुछ महिला मित्रों और अन्य ट्रेनी डॉक्टरों के साथ बैठी हुई थी। उस समय वे वहां अपने रोजमर्रा के काम के बाद भोजन कर रही थीं। लेकिन उस रात कुछ ऐसा हुआ जो पहले से ही योजनाबद्ध था। डॉक्टर बिटिया के भोजन में नींद की दवाई मिला दी गई थी ताकि वह सो जाए और उसकी विरोध करने की शक्ति समाप्त हो जाए। यह घटना केवल एक सामान्य वारदात नहीं थी, बल्कि इस साजिश को कई लोगों ने मिलकर अंजाम दिया। सीबीआई की जांच में अब सामने आया है कि इस घटना के पीछे सिर्फ पुरुष आरोपी ही नहीं, बल्कि एक महिला डॉक्टर भी शामिल थी। वह डॉक्टर बिटिया की दोस्त थी और उसी कॉलेज की ट्रेनी डॉक्टर भी थी। पहले इस महिला डॉक्टर का नाम सामने नहीं आया था, लेकिन अब उसकी पहचान उजागर हो चुकी है। इस घटना की साजिश में चार अन्य डॉक्टर भी शामिल थे। सीबीआई ने सेमिनार हॉल सहित कई जगहों पर फॉरेंसिक जांच की और बाथरूम में लगे कैमरों और अन्य सबूतों के आधार पर इस वारदात की पुख्ता जानकारी जुटाई है। सबसे चौंकाने वाला मोड़ तब आया जब इस मामले में आरोपी संजय रॉय ने अपने बयान में चार डॉक्टरों के नाम लिए। पहले वह अपने बयान बदलता रहा, लेकिन अब उसने स्पष्ट रूप से कहा कि उस रात सेमिनार हॉल में जो कुछ भी हुआ, वह पहले से ही सोचा समझा षड्यंत्र था। संजय रॉय ने बताया कि 8 और 9 अगस्त की रात नाइट शिफ्ट पर काम कर रही नर्स ने भी उस घटना के कुछ हिस्सों को देखा था। नर्स ने कहा कि उसने रात 11 बजे एक ट्रेनी डॉक्टर को बाथरूम में खून के धब्बे धोते हुए देखा था। यह खुलासा इस बात की पुष्टि करता है कि घटना के बाद साक्ष्य मिटाने का प्रयास भी किया गया। नर्स ने यह भी बताया कि उसने जिस ट्रेनी डॉक्टर को देखा था, उसे वह पहले कभी नहीं मिली थी और यह डॉक्टर उस मेडिकल कॉलेज से संबंधित नहीं था।
सीबीआई की जांच में यह बात भी सामने आई है कि संदीप घोष ने बाथरूम को तोड़ने का आदेश दिया था ताकि सबूत मिटाए जा सकें। जांच टीम ने उस टूटे हुए बाथरूम की तस्वीरें भी ली, जिससे यह साफ हुआ कि सबूत मिटाने के लिए इस पूरे इलाके को जानबूझकर नुकसान पहुंचाया गया था। फुटेज में साफ दिख रहा है कि बाथरूम की दीवारों को जानबूझकर तोड़ा गया था। यह इस बात की पुष्टि करता है कि संदीप घोष इस साजिश के केंद्र में था और उसने सबूतों को मिटाने का भरपूर प्रयास किया। सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि इस साजिश में एक महिला आरोपी का नाम भी सामने आया है। वह महिला डॉक्टर, जो पहले इस केस में कहीं नजर नहीं आ रही थी, अब उसका नाम खुल चुका है। डॉक्टर बिटिया की यह दोस्त भी उसी कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर थी और उसने इस पूरी साजिश में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब जब संदीप घोष और अन्य चार डॉक्टरों के नाम सामने आ चुके हैं तो जांच और तेज हो गई है। इस घटना के बाद पूरे देश में आक्रोश फैल गया है। सोशल मीडिया पर भी लोग डॉक्टर बेटी को न्याय दिलाने के लिए आवाज उठा रहे हैं। सीबीआई ने जब संदीप घोष के फार्म हाउस पर छापा मारा तो उन्हें वहां से कई आपत्तिजनक सामग्री भी मिली। तहखाने से मिले 2000 से अधिक मेमोरी कार्ड्स और कई कैमरों से बनाई गई अश्लील वीडियो ने इस मामले को और भी जटिल बना दिया है। इसके साथ ही महिला ट्रेनी डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार और शोषण की बात भी सामने आई है। संदीप घोष के फार्म हाउस से मिले सबूतों से यह साफ होता है कि यह डॉक्टर सिर्फ इस एक घटना में नहीं, बल्कि और भी कई घिनौनी गतिविधियों में लिप्त था। डॉक्टर बिटिया की मां ने अपनी बेटी के लिए न्याय की गुहार लगाई है। उनका कहना है कि इस मामले को लोग समय के साथ भूल न जाएं, इसके लिए लगातार आंदोलन की जरूरत है। अक्सर इस तरह की घटनाओं के बाद लोग गुस्से में आकर आवाज उठाते हैं, लेकिन कुछ समय बाद यह मुद्दा ठंडा पड़ जाता है। इसलिए हम आपसे आग्रह करते हैं कि इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें ताकि डॉक्टर बिटिया को न्याय मिल सके। अगर आप भी इस मामले में डॉक्टर बेटी के लिए न्याय चाहते हैं तो कमेंट्स में we want justice जरूर लिखें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। आपकी एक छोटी सी कोशिश इस पूरे आंदोलन को एक नई दिशा दे सकती है। हमारा चैनल इस मामले पर लगातार वीडियो बनाता रहेगा ताकि यह मुद्दा ठंडा न पड़े और दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा मिल सके। दोस्तों, इस घटना ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया है। हम सबका फर्ज है कि हम इस मामले को तब तक जिंदा रखें जब तक डॉक्टर बिटिया को न्याय नहीं मिल जाता। अगर आप चाहते हैं कि हमारी कोशिशें रंग लाएं, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय जरूर दें। हमारी अगली वीडियो में हम और भी चौंकाने वाले खुलासे लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।